शानदार कप्तानी, शानदार फील्डिंग, शानदार गेंदबाजी, इस वर्ल्ड कप में टीम इंडिया बन गई सबसे शानदार। खुशी से उछल पड़ी रितिका। मैच शुरू होने से पहले ट्रैक्टर के टायर पर केएल राहुल की प्रैक्टिस, गजब की कीपिंग देखकर कमेंटेटर बोले केएल राहुल के अंदर धोनी की आत्मा। दस ओवर अट्ठाईस रन तीन विकेट लेकर पहले मैच के किंग बन गए रविंद्र जाडेजा। कुलदीप यादव ने भी बरपाया कहर, शर्मा जी के नाम बन गए एक अनोखा रिकॉर्ड। शानदार, लाजवाब, बेमिसाल, वाह रोहित शर्मा, आपने तो पूरी दुनिया को बता दिया कि टीम इंडिया के पास एक ऐसा टीम लीडर है जो अपने मास्टर प्लान से दुनिया की सबसे बड़ी टीम को घुटने पर ला सकता है। पैंतीस रन, छब्बीस रन, अट्ठाईस रन, चौंतीस रन, बयालीस रन, अट्ठाईस रन, यानी कुल मिलाकर के शुरुआत से लेकर अंतिम तक टीम इंडिया के कप्तान रोहित शर्मा ने चेन्नई जैसे स्टेडियम पर, जहां पर ऑस्ट्रेलियाई टीम सबसे ज्यादा खूंखार होती है, वहां पर दस ओवर में पचास रन भी नहीं बनने दिए। इसी से अंदाजा लगा लीजिए कि टीम इंडिया अपने पहले मैच में किस माइंडसेट से उतरी थी। बता दें कि वर्ल्ड कप के पहले मैच में टीम इंडिया ने जिस तरीके का प्रदर्शन किया, उससे हर कोई कप्तान रोहित शर्मा की समझ की तारीफ कर रहा है। जब कभी टीम इंडिया में कप्तानी की बात होती है तो सबसे पहले टीम इंडिया के पूर्व कप्तान महेंद्र सिंह धोनी की बात की जाती है। महेंद्र सिंह धोनी अपनी सूझबूझ और बेहतरीन बल्लेबाजी से टीम इंडिया के बेहतरीन कप्तानों में से एक माने जाते हैं। लेकिन आज के मैच में कप्तान रोहित शर्मा ने भी साबित कर दिया कि वो किसी मामले में किसी भी खिलाड़ी से कम नहीं है। रोहित शर्मा के आज के रिकॉर्ड के बारे में हम आपको बताएंगे, उसको जानकर आप भी चौंक जाएंगे कि कैसे कप्तान रोहित शर्मा ने महेंद्र सिंह धोनी सहित अजहरुद्दीन जैसे दिग्गज खिलाड़ियों को पीछे छोड़ दिया। इस मैच में टीम इंडिया की कप्तानी रोहित शर्मा ने की। रोहित के लिए बतौर कप्तान वर्ल्ड कप में पहला मुकाबला था। इस मैच में टॉस के लिए उतरते ही रोहित ने एक बड़ा रिकॉर्ड अपने नाम कर लिया। रोहित शर्मा ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ कप्तानी के लिए उतरते ही वर्ल्ड कप इतिहास में कप्तानी करने वाले सबसे उम्रदराज कप्तान बन गए। रोहित की उम्र इस वक्त छत्तीस साल और एक सौ इकसठ दिन है। उन्होंने इस मामले में पूर्व कप्तान मोहम्मद अजहरुद्दीन को पीछे छोड़ दिया। उन्नीस सौ निन्यानवे वर्ल्ड कप में टीम इंडिया की कप्तानी करने वाले अजहरुद्दीन की उम्र छत्तीस साल और एक सौ चौबीस दिन थी। अब इस रिकॉर्ड को देख लीजिए, छत्तीस साल एक सौ इकसठ दिन रोहित शर्मा, छत्तीस साल एक सौ चौबीस दिन मोहम्मद अजहरुद्दीन, चौंतीस साल इकहत्तर दिन राहुल द्रविड़ साल दो हज़ार सात में वर्ल्ड कप की कप्तानी कर रहे थे। चौंतीस साल छप्पन दिन में एस वेंकट राघवन ने साल उन्नीस सौ उन्यासी में वर्ल्ड कप की कप्तानी की। छत्तीस साल दो सौ बासठ दिन में एम एस धोनी ने दो हज़ार पंद्रह में वर्ल्ड कप की कप्तानी की। रोहित शर्मा ने इससे पहले बतौर खिलाड़ी टीम इंडिया के लिए दो वर्ल्ड कप मैच खेले हैं। रोहित को दो हज़ार ग्यारह वर्ल्ड कप के वक्त टीम में जगह नहीं मिल पाई थी, लेकिन इसके बाद ये खिलाड़ी दो हज़ार पंद्रह में एम एस धोनी की कप्तानी में और फिर दो हज़ार उन्नीस में विराट कोहली की कप्तानी में खेला था। दोनों ही मौके पर टीम इंडिया सेमीफाइनल में हारकर बाहर हो गई। रोहित वर्ल्ड कप दो हज़ार उन्नीस में सबसे ज्यादा रन बनाने वाले बल्लेबाज रहे। रविंद्र जाडेजा की फिरकी का जादू अट्ठाईसवें ओवर से शुरू हुआ। ओवर की पहली ही गेंद पर उन्होंने ऐसी जादुई गेंद फेंकी कि पूर्व कप्तान स्टीव स्मिथ बिल्कुल हैरान रह गए। जाडेजा ने मिडिल और लेग स्टंप के आसपास लेंथ गेंद फेंकी और स्मिथ डिफेंस करने के चक्कर में गच्चा खा गए।
बॉल ऑफ स्टंप से जा टकराई। आउट होने के बाद स्मिथ हैरान दिखे और जाडेजा की बेहतरीन गेंद को देखकर कोहली भी हक्के बक्के रह गए। स्मिथ को आउट करने के बाद जाडेजा ने अपने अगले ही ओवर में दो और विकेट लिए। उन्होंने मार्नस लाबुशेन और एलेक्स कैरी को आउट करके ऑस्ट्रेलिया को बैकफुट पर धकेल दिया, जिससे स्कोर उनतीस दशमलव चार ओवर में एक सौ उन्नीस रन पर पांच विकेट हो गया। अट्ठाईस ओवर में जाडेजा की गेंद पर आउट होने से पहले स्मिथ और मार्नस लाबुशेन के साथ चौसठ गेंदों में छत्तीस रन की साझेदारी हो चुकी थी।